देखे एक बाबा जी हैं अभी थाने खोना रहे पर ये तहरी देने जा रहे हैं इनकी उम्र लगभग 80-85 बरस है और ये साधू जो है पुट्टी बना करके रह रहे हैं देश दुनिया से कहते हैं साधू हो जाने के बाद कोई मतलब नहीं रहता है फिर क्या प्रावलम इनको हो गया कि ये थाने का चक्र काट रहे हैं देखे अभी इनकी बुझूगी आवस्था है और ये काफी सताय हुई दिख पड़ रहे हैं ऐसे में हम इंसे स्वेंग जानना चाहेंगे बाबा जी से क्या प्रेशनी इनको हो गया कि ये थाने पर ताहरी देने जा रहे हैं ऐसी क दोड़ के पास एक अजल पूर्गाव है वहां की कुप्ठी है थाजरा भी चाधर में वहां को प्ठी है अच तो कितना साथ से कुप्ठी बनाए हों हमायास ऑस मुझल तो आइसे क्या परिशानी आपको हो गया जो भी थाने पर जा रहे हो अब यह प्रेशानी हो वह में धंकी देता है जारी पिलेता है जेट्थु जमन है कल्यू नाम का है यादो है वह आपके कुट्टी के पास की रहता है अब भी बात नहीं मानता है तो क्या कह रहा है वह कह रहा है कि हम इसको ले देंगे तुम बोलोगे तुमारा कुझा फोंगे वे घर फोंगे वे यहीं आपकी कुट्टी को जला देने को कह रहा है कि अपको का ला राएंगे यह ले जमीन जो है ठोड़िये है अच्छा उसी की जमीन है आपकी बनी हुई है अच्छा तो वो प्ठी पर जो हटवा करके खुद कभजा करना चाह रहा है अगल बगल उसकी जमीन है बघली के पास फ्रॉण बील बैल भी लगे होंगे तो आप ताहरी लेकर कर थाने पर जा रहे हो यह शिकायत करने जा रहे हो आप अच्छा क्या नाम आपने बताया था हमार नाम है रामदक रामदक यह आप दौरतपूर गरंट में वहां अचलपूर खदरा में कुट्टी है वह रहे रहे हैं करीब 30 सालों से आपने कुट्टी बना के रखा है तो देखें यह बाबा जो है पचासी साल के हैं यह यह कुट्टी बना करके वहां रहे रहे हैं जो जो दौरत्पूर गरंट बता रहे हैं यह यह विरकुल एक गोड़ा जिले के एकदम उत्री छोड़ पर नदी के पास में ह अगर नदी कराश कर जाएंगे तो सिधार्थ नगर पड़ेगा यह बाबा वहीं रह रहे हैं और काफी दिनों से कुट्टी बना करके रहे हैं यह बता रहे हैं उनके गाउं कुट्टी के पास ही एक आजमी का जमीन है और वो जित्त जो है इनके कुट्टी पर हावी होना अचारैंवी देंगे अईसे यह बाबा को देखिए काफी यह भैभीत लग रहे हैं अभी पर जा रहा है